नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे चलर बुंदिली तड़का में आज मैं आपके साथ सेयर करने वाली हूँ दिल की लड्डू की रेसिपी मकर संक्रांती आने वाली है तो मैंने सोचा ए रेसिपी आपके साथ सेयर करूँ हमारे बुंदिल करने में मकर संक्रांत को सकरात बूलते हैं तो लिए शुरू करते हैं तिल के लड़ू बनाना तो यहाँ पर मैंने एक पाउ तिल लिए पाइट तिल 200 ग्राम है गुड़ दो चम्मच गी और कुछ ट्राइप फूर्स है चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं अब हम तिल को भूल लेंगे हलका सा गोल्डन ब्राउन तिल को हम चलाते रहेंगे ऐसे कड़ाई में अगर चलाएंगे ने तो यह तिल लग जाएगा और चल जाएगा नीचे दीमी आज पर इनको भूनना है जब तक हमारे तिल भून रहा है तब तक हम गुड़ को तोड़ लेंगे ऐसे पॉल्टिन में गुड़ को रख लेंगे और इसको तोड़ लेंगे गुर्च दोनने का यह सबसे आसान तरीका है ना तो गुर्च पकता है और अच्छी तरह से बारिक गुर्च आता है तिल हमारे बुन चुके है एक तम गॉल्डन ब्राउन होगा है अब हम इसको धाली में निकाल लेंगे अब हम कडाई में गीडा लेंगे और ट्राइपूर्स को और लेंगे तल लेंगे इसको एक से दो निट दी मियांच पर किस उस्ते के फूले लगी है हमें इनको इतना ही बुना बच्चे गी में अब इक गुल्ड डाल देंगे और इसका पाग बना लेंगे गोड़ को धीमी धीमी आज पर पकाना है कोड़ा हमारा चितरह से पेखल गया है अब इसको थोड़ा और पकाएंगे चार से पास मिनिट इसको चेक करेंगे यह हुआ है कि नहीं हुआ है लट् जाएगी है कि चेक कर लेते हुआ है कि नहीं हुआ है यह देखिए अब आ जा रहे होगी यह आसानी से टुक रहे है अब हमारा पाग हो गया है कि अच्छे से मिक्स कर लेंगे इनको बटापत लड़ू बनाएंगे हखासा ठंडा पाग और तिली अच्छे से मिक्स हो गए अब हम से लड़ू बनाते हैं बाग सी कि एसे लेंगे और इसे से घुमाएंगे चिप आ कि लिट्ल you कितना मस तयार हो गया बनके ऐसी हम बाकी के बना लेंगे हमारे लट्डू बनकर तयार है देखिए कितने अच्छे बने हैं आप सबी को मेरी और मेरे परिबार के तरफ से एड़बांस में हैपी मकर संक्रानती अगर आपको मेरे रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें सेयर करें, कमेंड करें धन्य बाद